हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? बेटा, आज हम लोग आपकी इंग्लिश marigold से पढ़ेंगे यूनिट नाइन। जो आज आपके लेसन का नाम है द मैजिक porridge pot. ठीक है बेटा, सबसे पहले हम लोग इस लेसन को कंप्लीट एक्सप्लेनिंग के साथ पढ़ेंगे और लास्ट में हम लोग वर्ड मीनिंग को लर्न करेंगे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये मैजिक porridge pot की कहानी है। बेटा, मैजिक मतलब होता है जादुई। क्या होता है मैजिक मीन्स? जादुई। और पॉरिज मीन्स होता है दलिया। क्या होता है बेटा? पॉरिज मीन्स दलिया। और पॉट मीन्स होता है बेटा आपका, जैसे इस लड़की के पास है ना मटका, तो पॉट मीन्स क्या हुआ आपका? मटका। अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले लिखा हुआ है once there was a little girl. एक बार की बात है, एक छोटी सी लड़की थी। गर्ल मीन्स लड़की, ठीक है। उसका नाम था तारा। क्या था बेटा उसका नाम? Tara. She lived with her mother, और वो अपनी मम्मी के साथ रहती थी। दे वर वेरी पुअर, और वो लोग बहुत ज़्यादा क्या थे? गरीब थे। क्या थे? बहुत ज़्यादा गरीब। फिर लिखा है one day she went to a forest. एक दिन वो लड़की एक जंगल में गई। कहाँ गई बेटा? जंगल में, ठीक है। There she met an old woman, और वो लड़की एक बूढ़ी औरत से मिली। किससे मिली? एक बूढ़ी औरत से। The old woman gave her a pot, और वो बूढ़ी औरत ने उस छोटी सी लड़की को एक पॉट दिया। क्या दिया बेटा? एक pot. She said this is a magic pot, it will cook porridge for you when you say. और उस बूढ़ी औरत ने क्या कहा कि ये एक मैजिक पॉट है और ये तब तक आपके लिए खाना बनाता रहेगा जब आप कहोगे यू से कुक पॉट कुक। जब आप क्या कहोगे? कुक पॉट कुक, यानी पॉट खाना पकाओ, ठीक है। और उसके बाद वो बूढ़ी औरत कहती है it will stop making porridge when you say stop pot stop. इस बूढ़ी औरत ने कहा कि जब आप स्टॉप पॉट स्टॉप कहोगे तो ये पॉट खाना बनाना स्टॉप कर देगा। ठीक है बच्चों, आगे हम लोग पढ़ते हैं। <clears throat> तारा वॉज वेरी हैप्पी, और तारा बहुत खुश हो गई। She ran to her mother and said mother we will no longer no longer be hungry as I have got a magic pot. तो तारा क्या हो गई बेटा? बहुत खुश हो गई, ठीक है। और तारा खुशी के मारे दौड़ते दौड़ते अपनी मम्मी के पास गई और उसने अपनी मम्मी से कहा कि मम्मी अब हम लोग ज़्यादा दिन तक भूखे नहीं रहेंगे। क्यों नहीं रहेंगे? क्योंकि उसने कहा I have got a magic pot, मुझे एक मैजिक पॉट मिल गया है। ठीक है बेटा, अब आगे क्या होता है? Her mother was very happy and they both ate porridge, और उसकी मम्मी बहुत खुश हो गई, ठीक है।
उससे पहले ये लाइन छूट गई है। Tara said to the pot, Tara ने पॉट से कहा कुक पॉट कुक। क्या कहा बेटा? कुक पॉट कुक, ठीक है। And the pot cooked porridge, और पॉट ने पॉरिज बनाना स्टार्ट कर दिया। Her mother was very happy and they both ate porridge. उसकी मम्मी बहुत खुश हो गई और दोनों ने पॉरिज खाया, ठीक है बेटा। One day when Tara had gone out, एक दिन जब तारा कहीं बाहर गई हुई थी, हर मदर फेल्ट हंग्री, तो उसकी मम्मी को भूख लग गई, ठीक है बेटा। अब उसकी मम्मी को भूख लग गई तो उसकी मम्मी ने कहा, क्या कहा? कुक पॉट कुक, कि पॉट खाना पकाओ, ठीक है। तो the pot started cooking porridge, और पॉट ने खाना पकाना स्टार्ट कर दिया। अब आगे क्या होता, after eating it her mother said do not cook pot. अब उसके बाद पॉरिज खाने के बाद उसकी मम्मी ने क्या कहा? डू नॉट कुक पॉट, मतलब पॉट खाना मत पकाओ। लेकिन ऐसे तो पॉट रुकता नहीं, क्योंकि पॉट को रुकने के लिए दूसरी चीज़ बोलनी पड़ती है। But the pot went cook on cooking, लेकिन पॉट जो है वो खाना पकाता ही गया। Soon the porridge started spilling on the floor, और बहुत जल्द क्या हो गया बेटा, जो पॉरिज है वो पूरे फ्लोर में फैल गया, ठीक है। मदर कॉल्ड आउट अगेन, ठीक है, उसकी मम्मी ने फिर से कहा, क्या कहा उसकी मम्मी ने? Wait, do not cook anywhere anymore, ठीक है। तो उसकी मम्मी ने कहा कि रुको और अब ज़्यादा मत पकाओ, लेकिन जो पॉट था वो इस बात से भी नहीं रुका। But the pot did not stop, लेकिन पॉट ने रुकने का नाम ही नहीं लिया। Mother ran out of the house and the porridge followed her. अब उसकी मम्मी तो घर से बाहर चले गई, लेकिन जो पॉरिज था वो उसकी मम्मी को फॉलो करता गया, मतलब उसकी मम्मी के पीछे पीछे घर के बाहर तक चला गया, ठीक है। Soon there was porridge anywhere, और बहुत जल्द जो है वहाँ चारों तरफ क्या हो गया, पॉरिज ही पॉरिज हो गया। The whole village saw it, अब देखो पूरे गांव को पता चल गया इसके बारे में। They ran to eat the porridge, और सारे गांव वाले पॉरिज खाने के लिए दौड़ते हुए आ गए। When Tara came back she saw that the road was full of porridge, और जब तारा दौड़ते हुए घर की तरफ आई, जो वापस आई वो, तो उसने देखा कि पूरे रोड में तो पॉरिज ही पॉरिज है। She ran home as fast as she could, और वो भागते हुए घर गई जितनी जल्दी वो भाग सकती थी, ठीक है। She heard her mother shout, Tara the pot is cooking and it will not stop. वो सुना उसने कि उसकी मम्मी चिल्ला रही है। उसकी मम्मी क्या चिल्ला रही है कि तारा पॉट खाना पकाना बंद ही नहीं कर रहा है, वो पकाता ही जा रहा है।
तारा कॉल्ड आउट, तारा ने फिर क्या कहा? Stop pot stop and it stopped cooking porridge. ठीक है, तारा ने जब क्या कहा? स्टॉप पॉट स्टॉप, तो इस पॉट ने खाना पकाना बंद कर दिया। तो बेटा पॉट को रोकने का मंत्र क्या था? क्या बोलना था? स्टॉप पॉट स्टॉप। ठीक है, और जब खाना पकाना है, जब खाना पकाना है तो उसके लिए क्या बोलना पड़ता था? कुक पॉट कुक। तो बेटा ये थी आपकी स्टोरी। इसमें कुछ न्यू वर्ड है, हम लोग इनको पढ़ेंगे। ठीक है, पहला न्यू वर्ड है आपका मैजिक। पहला क्या लिखा हुआ है? मैजिक। मैजिक मीन्स जादू होता है ना। दूसरा है कुक। जैसे आपकी मम्मी खाना पकाती है तो आप बोलते हैं ना माय मदर इज कुकिंग, तो खाना पकाना, कुक मीन्स क्या होता है? पकाना। तीसरा है आपका porridge. Porridge means दलिया। P O R R I D G E porridge. Porridge means दलिया। और फिर आपका है स्पीलिंग। फिर क्या है आपका? स्पीलिंग, फैलना। ठीक है, नेक्स्ट आपका होल। होल मीन्स बड़ा। और विलेज, विलेज मीन्स गांव। तो ये आपके कुछ वर्ड मीनिंग हो गए। आगे भी हम लोग इसमें कुछ वर्ड मीनिंग्स को पढ़ेंगे। तो बच्चों ये रही आप लोगों की वर्ड मीनिंग। ठीक है, इसमें आपका पहला वर्ड है मैजिक। पहला क्या है बेटा आपका? मैजिक। मैजिक मीन्स क्या होता है? जादू। क्या होता है बेटा? मैजिक मीन्स जादू। और सेकंड है आपका पॉरेज। बेटा इनकी स्पेलिंग को आप लोग ध्यान से देखो, P O double R I D G E porridge. Porridge means होता है बेटा आप लोगों का दलिया। क्या होता है पॉरेज मीन्स? दलिया। थर्ड है आप लोगों का पुअर। क्या है बेटा third? Poor. P double O R poor. Poor means होता है बच्चों गरीब। क्या होता है पुअर मीन्स? गरीब। और नेक्स्ट है बेटा आप लोगों का हंग्री। क्या है बेटा नेक्स्ट आप लोगों का? Hungry. H U N G R Y hungry. Hungry means होता है बच्चों भूखा। क्या होता है हंग्री मीन्स? भूखा। और नेक्स्ट है आपका स्टॉप। स्टॉप मीन्स रुकना। क्या होता है बच्चों स्टॉप मीन्स? रुकना। लास्ट है आपका बट। बट मीन्स होता है बच्चों लेकिन। क्या होता है बच्चों बट मीन्स? लेकिन। ठीक है, और नेक्स्ट है आपका fast. F A S T fast. Fast means होता है बच्चों जल्दी। क्या होता है फास्ट मीन्स? जल्दी। नेक्स्ट है आपका बच्चों H E A R D heard. Heard means होता है बच्चों सुना। हर्ड मीन्स क्या होता है बच्चों? सुना।
नेक्स्ट है बच्चों आपका S H O U T shout. Shout means होता है बच्चों चिल्लाना। शाउट मीन्स चिल्लाना। नेक्स्ट है बच्चों आपका last everywhere. Everywhere E V E R Y W H E R E where everywhere. Everywhere means हर जगह। क्या होता है एवरीवेयर मीन्स बच्चों? हर जगह। तो ये है आपकी कुछ वर्ड मीनिंग, इनको आप लोगों को लर्न करना है और इस वर्ड मीनिंग को स्टॉप करके अपनी कॉपी में लिखो, ठीक है। तो बेटा इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हाँ, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you.